आज मैं एक सवाल करना चाहता हूँ नीतीश जी कि आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, आप शासक हैं। अगर शासक और प्रशासन, शासन और प्रशासन अगर ये तय कर लें कि पत्ता नहीं हिल सकता तो पत्ता नहीं हिल सकता। यानी ये आपके एडमिनिस्ट्रेशन की का ढीलापन है जो दंगा हुआ और इतना नुकसान हुआ Bihar के अंदर और बंगाल के अंदर ममता जी के ममता जी के यहाँ हुआ। इसीलिए मैंने कहा था कि आपको नैतिक तौर से जो है वो अधिकार नहीं रह गया है कि आप सरकार चलाएं, आपको शासन करने का अधिकार आप खो चुके हैं। अब आप प्रधानमंत्री बनने की बात कर रहे हैं। और फिर दूसरी बात, अगर आप बन भी गए, मानिए आप उम्मीदवार बन भी गए, तो वोट कहाँ से लाएंगे आप?
2024 के चुनावों को लेकर विपक्षी पार्टियों ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं और इसी बीच नीतीश कुमार आ पहुंचे हैं देश की राजधानी Delhi और वहां उन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे, तो वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी से मुलाकात की है, तो वहीं केंद्र सरकार पर साधा गया है और तमाम आरोप लगाए गए हैं इन पार्टियों की तरफ से। इस पूरे मामले पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती शमून कासमी जी। सर, 2024 के चुनावों को लेकर एक तरफ पीएम नरेंद्र Modi हैं तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष ने अभी से तैयारी शुरू कर दी है।
नहीं, जाहिर है कि 2024 की तैयारियां शुरू हो गई हैं। उधर विपक्ष भी अपनी तैयारी कर रहा है और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi जी भी अब बिल्कुल मैदान में निकल के आ गए हैं। पूरी टीम उनकी मैदान में काम कर रही है। मैं समझता हूं कि बड़ा रोचक जो है ये मुकाबला होगा, मगर इस मुकाबले में जीत जो है वो नरेंद्र Modi जी की ही होगी। हीरो वही हैं। आज मैं समझता हूं कि अभी भारत के लोगों के दिलों में उनकी बहुत एक बहुत मोहब्बत है और लोग उन लोग उनमें उनमें एक ऐसा मसीहा देखते हैं कि जो हिंदुस्तान के नाम को पूरी दुनिया में जिसने रोशन किया है और वो इस चीज़ को आगे बढ़ाएंगे।
सर, इसी के साथ नीतीश कुमार ये कह रहे हैं कि राहुल गांधी इतिहास बनाएंगे।
राहुल गांधी तो इतिहास बना ही चुके हैं। <laughs> राहुल गांधी जी इतिहास बना चुके हैं कि पार्लियामेंट के अंदर बोलते नहीं थे और जाकर के कैम्ब्रिज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अंदर बोलते थे। वहाँ भारत के बारे में जाके कहते थे कि भारत के अंदर जो है आप नरेंद्र Modi जी को हट, हमसे हट नहीं पा रहे हैं, आप उन्हें हटाइए। और वो कहीं कहीं विदेशों में जा विदेशों में जा रहे हैं, वहाँ लोगों उससे जा कर के वो समर्थन हासिल कर रहे हैं। तो वो एक इतिहास ही बना रहे थे। और अब उसके बाद जब उन्होंने जो है वो कोर्ट के अंदर उन पर एक आपराधिक मामला चला, जो उन्होंने एक सरनेम का को बदनाम करने का प्रयास किया और उस सरनेम को अनेकों लोगों से इस्तेमाल करते थे, तो जाहिर है कि कोर्ट ने उसे उन्हें इसके लिए मुजरिम पाया और उन्हें सज़ा दी और सज़ा सुनाई उन्हें दो साल की। और दो साल की सज़ा का जो प्रावधान है <clears throat> वो ये है कि अगर दो साल या दो साल से ज़्यादा की अगर सज़ा हो जाएगी तो उसकी पार्लियामेंट की सीट और असम्बली यानी जो भी संवैधानिक पोस्ट पे बैठे हैं वो पोस्ट उनकी ख़त्म हो जाएगी। तो जाहिर बात है ये इतिहास ही तो बना है, तो इसलिए राहुल गांधी इतिहास ही बना रहे हैं, तो और क्या करेंगे वो? और वो इतिहास जो पिछला इतिहास है उनका दोहराने का, वो ही दोहराएंगे और क्या करेंगे।
सर, विपक्षी पार्टियां लगातार केंद्र सरकार पर अलग अलग मुद्दों को लेकर आरोप तो लगा रही हैं, प्रधानमंत्री कौन बनेगा उस पर क्यों चुप्पी साध ली आज नीतीश कुमार ने, जब वो इतना ज्यादा नेतृत्व कर ही रहे हैं?
नहीं, मैं वही तो कह रहा हूँ कि नीतीश कुमार जी यहाँ आए, पहले तो विपक्ष ये तय करे कि इनका प्रधानमंत्री का दावेदार कौन होगा, यानी प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कौन होगा।
तो इनमें सारे के सारे तो प्रधानमंत्री का के लिए तैयार के उम्मीदवार हैं। यानी नीतीश कुमार भी हैं, राहुल गांधी भी हैं, अरविंद Kejriwal भी हैं और अब अखिलेश यादव जी भी हैं और ममता बनर्जी भी हैं। तो जितने मेरे ख्याल से इतने जितने इनके संगठन हैं उतने इनके प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं। तो एक और एक एक प्रधानमंत्री जो नरेंद्र Modi जी, जो bhartiya janta party का और नहीं बल्कि इस देश का प्रधानमंत्री, इस देश का उम्मीदवार है, भारत के 140 करोड़ लोगों का वो उम्मीदवार बनेगा। और मैं ये समझता हूँ जिस तरह से उन्होंने इतिहास अतीत में बनाया है, ये भी एक ऐतिहासिक उनकी जीत होगी और बहुत बड़े मार्जिन से जीत होगी और हर वर्ग उनसे प्यार करता है। तो ये आप अगर ये बात कहेंगी तो आपको ज़रा सा अटपटा लगेगा कि मैं के मुसलमानों के बारे में, आप माइनॉरिटी के बारे में आपको बात करनी चाहिए। मैं आज ये बात कह सकता हूँ कि माइनॉरिटी को जितना नरेंद्र Modi जी के के दौर में प्रोटेक्शन मिला है, इतना किसी सरकार में नहीं मिला। आप ये देखिएगा कि आप पिछला दौर उठा के देखिए, इतने शहर नहीं है कांग्रेस के दौर में जितने दंगे हुए हैं, सांप्रदायिक दंगे हुए हैं। आज उनके दौर के अंदर, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi के दौर के अंदर कहीं कोई दंगा ऐसा नहीं हुआ है कि जिसे आप ये कहें 2014 से और आज तक ये भारत दंगा मुक्त है। इसलिए माइनॉरिटी की प्रायोरिटी पे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi जी होने चाहिए और होंगे। ऐसे मैं, ऐसा मैं आशा करता हूँ, मैं आश्वस्त हूँ इस बात से कि प्रधानमंत्री को, माइनॉरिटी को, अपने आप को उनसे जोड़ना चाहिए, विशेषकर मुसलमानों को, कि तुमने बहुत सारी अपीलें कर ली, बहुत देखा आपने। मैं अभी नीतीश कुमार के राज्य की बात करता हूँ, वहाँ कितना कितना माल जान की हानि हुई है, कितना नुकसान हुआ है मुसलमानों का। क्या ये माइनॉरिटी और मुसलमानों को भूलना चाहिए कि ये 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 BJP और आरएसएस का आ, का डर दिखा करके मुसलमानों को ये भ्रमित कर रहे हैं? आज मैं एक सवाल करना चाहता हूँ नीतीश जी कि आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, आप शासक हैं, अगर शासक और प्रशासन, शासन और प्रशासन अगर ये तय कर लें कि पत्ता नहीं हिल सकता तो पत्ता नहीं हिल सकता। यानी ये आपके एडमिनिस्ट्रेशन की का ढीलापन है जो दंगा हुआ और इतना नुकसान हुआ Bihar के अंदर और बंगाल के अंदर ममता जी के ममता जी के यहाँ हुआ। इसीलिए मैंने कहा था कि आपको नैतिक तौर से जो है वो अधिकार नहीं रह गया है कि आप सरकार चलाएं, आपको शासन करने का अधिकार आप खो चुके हैं। अब आप प्रधानमंत्री बनने की बात कर रहे हैं। और फिर दूसरी बात, अगर आप बन भी गए, मानिए मैं आप उम्मीदवार बन भी गए, तो वोट कहाँ से लाएंगे आप? अभी तक मैं समझता हूँ कि जो लोग ये बात कर रहे हैं, अभी देखिए जो रेट रेट बढ़ने की बात तो लोग करते हैं, जब वो कम हो जाते हैं तो नहीं करते हैं। अभी पाँच रुपये जो है वो जो गैस है सीएनजी कम हुए हैं, उस पर निरंतर अब कम हो रहे हैं। जैसे जैसे मार्केट के अंदर जो है वो रेट कम होते हैं, ऐसे इधर सरकार भी कम करती है। बहुत बड़ी राहत मिली है। यानी सीएनजी जो यूजर हैं, जो उसके उसे यूज़ करते हैं, उन्हें बहुत बड़ी एक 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 केजी पर उन्हें पाँच रुपए का फ़ायदा हुआ है। और और धीरे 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 मैंने पहले भी ये बात कही है कि मुझे पूरी आशा है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi और उनकी टीम जो है वो देश के कल्याण के लिए काम कर रही है और जैसे जैसे देशवासियों को जहाँ भी वो राहत दे सकते हैं वो देंगे। महंगाई भी कम होगी और आमदनी भी हमारी बढ़ेगी।
सर, इसी के साथ बार बार पे अब जैसे कि अभी आपने माइनॉरिटी को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जुड़ने के लिए कहा है, आपकी उम्र काफ़ी ज़्यादा है और आप कौन से कारण हैं जिसकी वजह से आप ये कह रहे हैं कि रिपीट 2024 में मोदी जी करेंगे और विपक्ष की एकजुटता है जो काम नहीं आएगी?
नहीं, मेरी उम्र तो ज़्यादा नहीं है, मैं तो 52 में हूँ, 50 के पास हूँ। अभी मेरी उम्र तो इतनी नहीं है, मगर मेरा तजर्बा बहुत है क्योंकि हमने देश के लिए काम किया है। हमने अगर आप देखें कि अपनी बेटी, जो हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के क्यों आभार व्यक्त करते हैं, जब हमारी बेटियां जो है साढ़े सात सौ, एक हज़ार बच्चों पर साढ़े सात सौ बच्चियाँ रह गई थी, तो हमें फ़िक्र हुई कि हमारे बच्चा अगर ये होगा तो देश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ जाएगा। और आज, आज जब से उन्होंने वो मुहिम, मुहिम शुरू की कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो आज लगभग वो रेशियो जो है वो बराबर हो गया है। मेरा यूनाइटेड नेशंस के अंदर हमने सेक्स सिलेक्शन के काम की, पर काम किया, बेटी और बेटे में कोई अंतर नहीं है। जब नरेंद्र मोदी जी ने ये काम शुरू किया तो हमें लगा कि ये आदमी जो है ये वाकई ये देश के लोगों से मोहब्बत करता है, इसलिए कि अगर लड़कियों की हिफाजत नहीं होगी, लड़कियां हमारी अगर पैदा होते ही मार दिए जाएंगी तो ये हम कहाँ से, लड़के कहाँ से आएंगे, हमारी जनरेशन कैसे आगे जाएगी। तो ये काम नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं, जो, जो लोगों के लोगों से जुड़ा हुआ है, उनके जानो माल से जुड़ा, जुड़ा हुआ है, उनके सेंटिमेंट्स जो है उनसे जुड़े हुए हैं। तो इसलिए मैं आज ये बात कह रहा हूँ कि श्री नरेंद्र मोदी को अभी हम लोग उस नज़रिए से नहीं देख रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी नेता नहीं है, वो एक समाज, उनके दिल के अंदर समाज का दर्द है। जैसे पिछले दौर के अंदर जो महापुरुष गुजरे हैं, उनके उनके दिल के अंदर अपने, अपने देश से, अपनी दुनिया से, इस विश्व से मोहब्बत थी, ऐसे ही उनके दिल के अंदर भी इस विश्व के कल्याण की एक, एक, की एक चिंगारी बैठी हुई है और वो चिंगारी समय समय पर जो है शोला बन जाती है। तो इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि श्री नरेंद्र मोदी जी एक वो आदमी है जो लोगों के कल्याण के लिए काम कर रहे हैं। और वो मैं तो अपने जब कभी मैं सोचता हूँ तो मेरे सोचने का अंदाज़ तो ये है कि वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठे हैं, एक गरीब घर के अंदर पैदा होने वाला आदमी, यानी उनके घर के अंदर ना कोई नेता गुजरा है, ना कोई आईएएस और आईपीएस गुजरा है, बिल्कुल साधारण घर से उनकी माता, माता श्री, उनकी अब तो वो परलोक संवार गई, स्वर्गीय हो गई। आप देखिएगा कि उनकी माता जी को देख करके आप अंदाज़ा कर लेंगे कि उनकी माता कितनी सिंपल थी, उनका परिवार कितना सिंपल था। ऐसे परिवार के अंदर कोई किसी को प्रधानमंत्री बना देगा? आज ये नरेंद्र मोदी जी को ईश्वर का वरदान है कि वो आए हैं और 140 करोड़ लोगों की दुआएं उनके साथ हैं, उनका समर्थन उनके साथ है। तो मैं तो आज ये बात कहना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी, श्री नरेंद्र मोदी जी साहब के ज़रिए से अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हो कि आप बिल्कुल आगे बढ़िए, इन लोगों का, इन लोगों की परवाह मत करिए। विपक्ष बिल्कुल ख़त्म हो गया है, इन्हें विपक्ष के लायक जो है पब्लिक ने नहीं छोड़ा है, चाहे वो राहुल गांधी जी हों, चाहे अरविंद Kejriwal हों, चाहे जो है वो आपके सोनिया गांधी, तो खैर चलिए अब रिटायर हो गई हैं। इसी तरह से जितना भी विपक्ष है, समूचा विपक्ष ये किसी लायक नहीं रह गया है। और ये लायक तब होगा, इन्हें अभी संघर्ष करना पड़ेगा, इन्हें जद्दोजहद करनी पड़ेगी, कहें के लिए अपने चरित्र को निर्माण करना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा कि हम सेवा के लिए आ रहे हैं। इनकी सेवा साठ साल बहुत सेवा कर ली इन्होंने, पूरे देश के अंदर ऐसी सेवा की है कि पूरा देश जो है वो त्राही त्राही कर गया था। यानी आप ये देखिए, देश के बंटवारे से लेकर के और आज तक जितने भी मसाइल हुए हैं उन सब की जड़ों के अंदर मैं कांग्रेस को ही समझता हूँ।